सो, ये वो क्वेश्चन है जिसके अंदर अपनी आइगन वैल्यूज क्या आने वाली है, डिस्टिंक्ट आने वाली है, बट ये थोड़ा लेंथी होगा तो पेशेंस बनाए रखना क्योंकि क्वेश्चन ही कुछ ऐसा है। अ, सबसे पहले देखो हम आइगन वैल्यूज कैलकुलेट करेंगे तो a minus lambda I is equals to zero. अच्छा, जिन बच्चों को live classes चाहिए हो अपनी mathematics की, लाइक ये एल्जेब्रा हो गया, अपना कैलकुलस हो गया, तो क्या है डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, तो आप उस पर जो है व्हाट्सएप मैसेज छोड़ सकते हैं, या अगर आपकी कोई इंक्वायरी है तो उस पर आप जो है कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। इज इक्वल्स टू ज़ीरो। अब इसमें दिक्कत क्या है कि ना यहाँ पे आप इसको ओवर छोटा नहीं कर सकते, हमें ऐसे ही एक्सपेंड करना पड़ेगा आर वन से। अगर हम कर सकते तो कर देते, इसी वजह से थोड़ा लेंदी है क्वेश्चन। तो एक्सपेंड करेंगे आर वन से, बाहर लिखेंगे सेवन माइनस लैम्डा, और यहाँ पे देखो इसको ऐसे हाइड कर लेंगे तो ये हो जाएगा अपना फाइव माइनस लैम्डा। काफ़ी दिनों के बाद जो है हम इस तरीके से किसी डिटर्मिनेंट को ओपन कर रहे हैं, वरना हम लोग जो अपना सरस मेथड लगाते हैं, बट यहाँ हम नहीं लगा सकते भैया, समझो बात को। जीरो को हटाया, माइनस टू, ब्रैकेट में देखो ऐसे ऐसे हाइड करेंगे तो जीरो तो गया तेल लेने, ये माइनस है, एक माइनस बीच में आता है तो प्लस टू सीधा हो जाएगा अपना फाइव माइनस लेमडा, ठीक है, इज इक्वल्स टू ज़ीरो। अब पहले जो है मैं देखो ब्रैकेट ओपन करता चलता हूँ स्टेप बाय स्टेप, ये ब्रैकेट ओपन कर लेता हूँ दोनों, तो यह आ जाएगा थर्टी, ये आएगा minus five lambda minus six lambda plus lambda square minus four. ऐसा बोलते हैं इट इज सो सिंपल, डिम्पल के गाल पे पिंपल। ये हो गया चार, चार पंजे बीस, और ये प्लस हो गया अपना चार lambda is equals to zero. अब जो है एक बारी स्टेप ओवर करना पड़ेगा, ये हो जाएगा अपना लैम्डा स्क्वायर, ये हो गया माइनस ग्यारह लैम्डा प्लस छब्बीस, और इधर बचा जी अपना माइनस बीस plus four lambda is equals to zero. अब ये ब्रैकेट ओपन करेंगे और हम बन जाएंगे हीरो, ऐसा हम सोच रहे हैं, बट ऐसा नहीं है। देखो जी ये हो गया seven lambda square, very good, ये हो गया अपना माइनस सेवेंटी सेवन लैम्डा, ये हो गया अपना सात छः बयालीस, और ये आ जाएगा एक सौ बयासी। फास्ट कैलकुलेशन, माइनस माइनस ये हो जाएगा माइनस लैम्डा क्यूब, और ये हो जाएगा जी देखो प्लस इलेवन लैम्डा स्क्वायर। यहाँ वो वाली बात याद आती है मेरे को, सावधानी हटी और दुर्घटना घटी, है कि नहीं। Minus twenty six lambda minus twenty plus four lambda is equals to zero. अभी देखो यहाँ पे क्या सीन है जी, पहले लैम्डा क्यूब वाला एक ही है अपने पास, तो इसको ले लेते हैं माइनस लैम्डा क्यूब। अब lambda square, seven lambda square, eleven lambda square, तो ग्यारह और सात कितना हो गया, अठारह हो गया क्या, चलो कह रहे हो तो मान लेते हैं, तो अठारह लैम्डा स्क्वायर। अब ये लैम्डा वाले सेवेंटी सेवन, ये नेगेटिव का है, और कौन सा लैम्डा है नेगेटिव का, ट्वेंटी सिक्स, बट ये पॉजिटिव है, तो मैं ऐसा बोल दूँ सेवेंटी सेवन और प्लस ट्वेंटी टू कितना हो गया, माइनस नाइन्टी नाइन लैम्डा।
और देन उसके बाद 182 माइनस ट्वेंटी, ये कितना बचेगा, plus 162 is equals to zero. अब हम क्या करते हैं, इसको पॉजिटिव बनाते हैं, मतलब माइनस कॉमन लेके उधर भेज देते हैं, है कि नहीं है। तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये हो गया लैम्डा क्यूब माइनस अठारह लैम्डा स्क्वायर प्लस निन्यानवे लैम्डा और माइनस एक सौ बासठ इज इक्वल्स टू ज़ीरो। अब मसला ये है हमें इसके करने पड़ेंगे फैक्टर। तो देखो अभी जो है निंजा टेक्निक लगाते हैं, आप इसमें अगर लैम्डा को थ्री पुट करोगे ना तो थ्री इसका एक फैक्टर निकल के आएगा। थ्री क्या आएगा, इसका एक फैक्टर निकल के आएगा। थ्री अगर फैक्टर मतलब थ्री पे ये जो है मतलब जीरो निकल कर आएगा, सॉरी थ्री अगर अपना जीरो निकल कर आएगा इसका, तो लैम्डा माइनस थ्री क्या हो जाएगा, इसका एक फैक्टर हो जाएगा। ऐसा ही पढ़ा है हमने बचपन से। अब इसको कर देंगे डिवाइड, यही वाला मेथड पढ़ते आए हैं भाई। देखो मैंने ये पढ़ा है, आप लोगों ने भी शायद से पढ़ा होगा, बाकी कमेंट में बताना मेरे को अगर पढ़ा है तो। ये हो जाएगा माइनस अठारह लैम्डा स्क्वायर, इधर अपना प्लस नाइन्टी नाइन लैम्डा, और यहाँ जी हो जाएगा अपना ये माइनस वन सिक्सटी टू। तो सबसे पहले किससे मल्टीप्लाई करने को माँगता है, लैम्डा स्क्वायर से क्या, वेरी गुड। ये हो जाएगा lambda cube minus three lambda square. यहाँ पे करेंगे साइन चेंज, तो अपना जो है एक और मार्कर यूज कर लेते हैं, अलग रंग हो जाएगा। इसको कर देंगे पॉजिटिव, ये कैंसिल, तो ये हो जाएगा अपना minus fifteen lambda square plus ninety nine lambda. अब मल्टीप्लाई करना पड़ेगा माइनस फिफ्टीन लैम्डा से, तो ये हो जाएगा जी माइनस फिफ्टीन लैम्डा स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस पैंतालीस लैम्डा। यहाँ देखो ये कैंसिल, और ये कितना बचेगा अपना, नौ में से पाँच गया चार और नौ में से चार गया पाँच, तो फिफ्टी फोर लैम्डा। ये लिखेंगे वन सिक्सटी टू। यहाँ क्या मल्टीप्लाई करने का पड़ेगा जी अपने को, इधर करना पड़ेगा प्लस फिफ्टी फोर, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा फिफ्टी फोर लैम्डा और ये हो जाएगा अपना माइनस तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह और एक सोलह। इनके करेंगे साइन चेंज, साइन चेंज तो ये नेगेटिव जी, ये पॉजिटिव जी, तो क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, बचा जीरो रिमाइंडर, मतलब हमारा जो है कार्य संपन्न हुआ। तो फैक्टर हो गए अपने लैम्डा माइनस थ्री और ब्रैकेट में आ गया अपने पास lambda square minus fifteen lambda plus fifty four is equals to zero. अब देखो इसके फैक्टर कुछ इस तरीके से कर सकते हैं क्या हम लोग, lambda minus three lambda square minus six lambda minus nine lambda plus fifty four, क्योंकि देखो नौ और छः पंद्रह होता है और नौ छः चौवन भी होता है, तो बात बन गई। तो यहाँ पे जो है लैम्डा माइनस थ्री और इधर जाएगा lambda common, lambda minus six, इधर माइनस का nine common, lambda minus six तो फैक्टर आ गए जी, बधाई हो। फैक्टर क्या आए अपने पास? Lambda minus three, lambda minus six और लैम्डा माइनस नाइन। ये फैक्टर अगर अपने पास आ ही गए हैं तो आइगन वैल्यूज क्या क्या आई अपने पास? लैम्डा थ्री आ गया, लैम्डा सिक्स आ गया और लैम्डा नाइन आ गया। तो देखो इस क्वेश्चन में अपने तीनों आइगन वैल्यूज डिफरेंट है। अब तीनों के कॉरस्पॉन्डिंग क्या कैलकुलेट करने हमें? आइगन वेक्टर। तो सबसे पहले देखो बात कर लेंगे लैम्डा थ्री के कॉरस्पॉन्डिंग अपने आइगन वेक्टर की। तो मैट्रिक्स क्या दिखाई देगी अपने को यहाँ पे? Seven minus three four zero minus two, very good, zero, five minus three two minus two minus two minus two six minus three is three. और इधर अपना जी बोलो x one x two and x three है कि नहीं? कंडीशन देखिएगा यहाँ पे, कंडीशन दिखाई दे रही है आपको, four x one minus two x three is equals to zero. ऐसा बोला जा सकता है क्या? X three is two times of x one. पहली कंडीशन आ गई, क्या कहते हो बॉक्स में डाल दे, चलो भाई कह रहे हो तो डाल देते हैं। और दूसरी कंडीशन यहाँ से आ जाएगी, कंडीशन क्या आएगी? Two x two minus two x three is equals to zero. तो कंडीशन क्या है? X two is is equals to x three, है कि नहीं भाई? देखो आप बता रहे हो तो लिख रहा हूं मैं, वरना मैं नहीं लिखता। तो अपना पहला आइगन वेक्टर क्या निकल कर आया? एक्स वन जो है, आ, हमें लेट करना है एक्स वन को, तो ये हो गया वन, ये वन है तो एक्स थ्री कितना टू, एक्स थ्री टू है तो एक्स टू भी कितना टू। अब बात कर लेते हैं जरा four lambda is equals to six. तो सिक्स के लिए देखो ये मैट्रिक्स क्या दिखाई देगा अपने को? Seven minus six one zero minus two zero five minus six minus one minus two minus two minus two six minus six zero, into में आपका x one x two x three, very good, is equals to zero. Then condition क्या आएगी अपनी? X one minus two x three is equals to zero, then x one is two times of x three. कहते हो जी कर दे बॉक्स में पैक, चलो कह रहे हो तो कर देते हैं। और अपना देखो एक कंडीशन क्या आएगा, minus x two minus two x three is equals to zero, बीच में पर्दा लगा देना, तो पर्दा हट गया तो ठीक बात नहीं है, तो minus of two x three. ये देखो ये सेकंड कंडीशन आ गई अपने पास, इसको भी पैक कर देते हैं बॉक्स के अंदर। अब अपना आइगन वैल्यू जो है एक्स टू वो कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे लेट किसको करना पड़ेगा, एक्स थ्री को। एक्स थ्री को मैं वन लेट कर लेता हूँ, एक्स टू हो जाएगा माइनस टू, एक्स वन हो जाएगा टू। ठीक है, अभी हमें क्या चेक करना है, क्या ये दोनों ऑर्थोगोनल हैं, मतलब इनका निकालना डॉट जीरो आता है, one into two two, two into minus two minus four, two into one two, sum करना तीनों का जीरो आ रहा है, very good, it means all okay. Then यहाँ पे बात करेंगे फॉर लैम्डा नाइन की, अपना थर्ड आइगन वैल्यू। तो फॉर लैम्डा नाइन मैट्रिक्स देखो किस तरीके से रिड्यूस होगा अपना ये, seven minus nine minus two zero minus two then zero five minus nine minus four minus two and ये हो जाएगा minus two minus two six minus nine minus three और यहाँ पे अपना x one x two x three और दुनिया में आना है फ्री, दुनिया से जाना है फ्री। तो कंडीशन क्या निकल कर आ रही है, यहाँ पे देखो क्या आएगी, माइनस टू एक्स वन और minus two x three is equals to zero, it means x one is minus of x three. तो एक कंडीशन अपनी आ चुकी है, इसको पैक कर देते हैं पहले बॉक्स के अंदर और इसी के साथ कर दिया पैक। दूसरी कंडीशन देखो यहाँ से आ रही है अपनी माइनस फोर एक्स टू और minus two x three is equals to zero, it means हम ऐसा लिख सकते हैं क्या, x three is minus of two x two. देखो ज़रा, मैं एक्स थ्री को उधर ले गया तो एक्स थ्री क्या आ गई मेरी, मतलब वैल्यू क्या है इसकी, minus of two x two. तो इस बार ही अपने को क्या लेट करना पड़ेगा, इस बार ही अपने को एक्स टू लेट करना पड़ेगा। तो थर्ड आइगन वेक्टर जो है अपना एक्स टू को हम वन लेट कर लेते हैं, तो एक्स थ्री हो गया माइनस टू और एक्स वन जो है इसका माइनस यानी प्लस टू। चेक करो इसका और इसका डॉट जीरो आ रहा है क्या, दो और दो चार, माइनस दो और एक माइनस दो, एक और माइनस दो, तो जीरो मतलब सही है। इसको और इसको चेक करते हैं, दो और एक दो, एक और दो दो, माइनस दो और माइनस दो माइनस चार, जीरो आ रहा है, मतलब ऑल ओके। तीनों आइगन जो अपने वेक्टर है वो करेक्ट आए हैं, तीनों ऑर्थोगोनल है। अभी हमें तीनों की लेंथ निकालनी पड़ेगी, तो जल्दी से इधर निकालते हैं लेंथ ऑफ एक्स वन। स्पेस थोड़ा अपने पास तंग है, तो एक्स वन का लेंथ कितना रहेगा, one plus four plus four which is three. Check करो इसकी भी लेंथ थ्री आएगी क्या, लेंथ ऑफ एक्स टू, तो ये भी क्या रहेगा देखो अपने पास फोर फोर वन, भाई टू का स्क्वायर फोर माइनस टू का स्क्वायर फोर वन, ये भी कितना आया थ्री। और चेक करो क्या थर्ड आइगन वेक्टर की भी लेंथ थ्री आएगी क्या, यहाँ देखो ये कहाँ चला गया तीसरा, ये रहा, तो four plus one plus four is equals to three. तो यानी कि अपनी जो पी मैट्रिक्स है वो क्या आ गई। देखो ये वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर हुई है, बट मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने ये कुछ सीखा होगा इसमें से, क्योंकि चीज़ इंपॉर्टेंट है। पहला आइगन वेक्टर कहाँ ये रहा, तो वन बाय थ्री, वेरी गुड। फिर यहाँ आएगा अपना टू बाय थ्री और थ्री बाय थ्री, यहाँ आ जाएगा अपना सेकंड टू बाय थ्री, ऐसे लिख देते हैं माइनस टू बाय थ्री, अपना वन बाय थ्री। थर्ड ये रहा अपना two by three, one by three, then minus two by three. ये तो आ गई अपनी पी मैट्रिक्स जो कि अपनी ऑर्थोगोनल है। इसका मतलब अगर आप पी इंटू पी का ट्रांसपोज मल्टीप्लाई करेंगे आंसर क्या आएगा, आई। और सॉरी, डायगोनल मैट्रिक्स क्या आएगा अपना, देखो यहाँ पे आइगन वैल्यूज क्या थे इसके, three six nine zero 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 zero. तो बड़ा ही सिंपल था, बट ये चीज़ आपको चेक करनी है ऑर्थोगोनल वाली जो कंडीशन है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा कि orthogonally सिमिलर मैट्रिक्स क्या होती है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।